प्रदेश परफबारी ने दस्तक दी है तो वहीं अब मौसम में बदलाव देखा जा रहा है बात अगर उचे इलागो की करें तो लाहौस पीती और किन और में पहाड बरफ की आगोश में है और तापमान माइनस में दर्ज किया जा रहा है बरफबारी के बाद इन जगाहों पर जहां एक ओर लोगों का जीवन प्रभावित हुआ है और उन्हें रोज मर्रा के कामों को करने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं दूसरी ओर सलानियों के लिए ये खुशी का पल है बात अगर प्रदेश के मिचुले इलाक्ती करें तो कोड़ जगाहों पर अभी भी धुन्द का कहर जारी है ये तस्रीरी है फिलास्पुर की जहाँ पर अभी भी धुन्द और गोहरी के साथ लोगों को धंड से चुटकारा नहीं मिला है सुभा के समय अभी भी लोगों को ठिटरोन का सामना करना पड़ रहा है वहीं बात अगर मैदानी जिला उना की करें तो यहाँ पर दिन के समय धूप निकलने से तापमार में बढ़ोतरी हुई है हालांकि सुभ़शाम तापमार में शीतिलहर के चलते ठंड है लेकिन ठेटुरन फिलहाल खत्मों चुकी है मौसम विभाव में 12 से 13 परवरी तक मौसम साफ रहने की आश्रंका व्यक्ति थी अब आगामे दिनों में देखना होगा कि मौसम में किस तरह का बदलाव होता है वीरो रिपोर्ट सूर्य समचा